नमस्ते विद्याती मित्रो, संस्कार विद्यलामा तमारो स्वागाच छे, विद्याती मित्रो, जेम के तम्में जोई शको छो आधरन 5 विशय हिंदीनो प्रश्णो ना जवाबू आपेला छे, या आप जेनो अध्यन करीशु, अगाव तमे तमारो प्रथम प्रकरन नो जे प्रथम पाट छे, या ता याद एनो अध्यन करीव, हवे आपड़े एज पाट माधी लगता केतला विकल को तेमें प्रश्णो ना जवाब अहीं मेड़ू इशु, तो जालो शरुआत करिये प्रश्ण नमबर एक ठीव, प्रश्ण नमबर एक छे, सही विकल पुचुन कर उत्तर दीजिए, हवा में उड़ने वाले यातायाद के साधन कौन सा है, हवा में उड़ने वाला यातायाद के साधन कौन सा है, साइकिल, मोटर कार, भायू या या स्टीमर, तो इसका सही जवाब है, भायू या, दूसरा प्रश्ण है, तीन पहियो वाला साधन कौन सा है, अ रिक्षा बस साइकिल तो बस ड़ जहाज तो इसका जवाब है अ रिक्षा हमारा अगला प्रश्ण है यातायाद के कौन से साधन को गोड़ा खिश्टा है अ मोटरसाइकिल बस स्कूटर अ टांगा या ड़ बस तो इसका जवाब है का टांगा प्रश्ण नमबर पांच चरवाहेने घाव के लोगों के साथ क्या किया अ उनका मजा कुड़ाया ब उनसे दोस्ति की का उनके काम में मदद की या ड़ उनका आभार व्यक्त किया तो इसका सही जवाब है उनका मजा कुड़ाया अगला प्रश्ण है इन में से फूल का नाम कौन सा है बेल गाड़ी ब टांगा का गुलाब ड़ स्कूटर तो इसका सही जवाब है का गुलाब हमारा अकला प्रश्ण है हमारा राष्टिय फूल कौन सा है गुलाब ब कमल का सुरजमुखी डचमेली तो इसका सही जवाब है ब कमल आगे चरवाहा क्या करता है तो हमारे ओप्शन है अनाज बेश्टा है ब फल और सबजिया बेश्टा है क भेड बक्रिया जराता है या ड खेटी करता है तो सही जवाब है क भेड बक्रिया जराता है तो विध्याते मित्रो अही तमारो प्रश्ण नमबर एक पुर्ण थाई छे आगर आपणे जो ये प्रश्ण नमबर बेश निम्न लिखित प्रश्णों के एक एक वाख्यमी उत्तर दीजिये कौन से फुल की दालियो पर कांटे होते है किन साधनों में सवारी करने पर पैसा लगता है इसका जबाब है रिक्षा, चहाज, टांगा और मोटरकार में सवारी करने पर पैसा लगता है तीसरा सवाल है चरवाहे को किस बाद का पस्तावा हुआ तो इसका जवाब है चरवाहे को अपनी मज़ाग करने की आदत पर पस्तावा हुआ फूलों की पंखुडिया कैसी होती है तो इसका जवाब है फूलों की पंखुडिया कोमल होती है फूल और पंखुडिया सब को प्यारे लगते है हमारा अगला प्रश्न है बागनी क्या किया इसका जवाब है बागनी चरवाहे की सभी भेड़ बकरियों को मार डाला हमारा अगला प्रश्न है किन ही पांच फूलों के नाम लिखिये इसका जवाब है गुलाब, कमल, सुरजमुखी, चमेली और जास्मिन फूलों के नाम है हमारा अगला प्रश्न है फूलों के रंग कैसे होते हैं इसका जवाब है फूल, सफेर, लाल, पीले और गुलाबी रंग के होते हैं हमारा अगला प्रश्न है बस और रेल के अलावा किन साधनों में सवारी करने पर टिकित लगता है तो बस और रेल के अलावा ट्रेन, विमान और स्टीमर में सवारी करने पर टिकित लगता है गाव के लोग चरवाही की मदद में क्यों नहीं आई इसका जवाब है आजपास के लोगों ने चरवाही की आवाद सुनी लेकिन उसकी जो मज़ाक उड़ाने की आदत थी इस वज़ाव से कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया हमारा अगला प्रश्ण है यातायात के साधन के पांच नाम लिखिये तो जवाब है साइकिल, मोटर साइकिल, स्कूटर, रिक्षा और बस यातायात के साधन है चरवाहा क्या चिल्लाता था तो जवाब है चरवाहा बागाया, बागाया, बच्चाव, बच्चाव, चिल्लाता था कौन सा फूल दल-दल में खिल्ता है तो इसका जवाब है कमल का फूल दल-दल में खिल्ता है तो विद्यात्निमित्रो अनी तमारू प्रश्ण नंबर बे, पुर्ण थाई छे हबे जोई ये प्रश्ण नंबर त्रण, नीमन लिखीत प्रश्णो के उत्तर, लिखिये एमा पेलू छे, एक सरस पोष्टक आपेलू छे, एने उपर कौंसमा केटलाक साधनू ना नाम पन लखेला छे थे विद्यात्निमित्रो अप्रश्ण गरवानू छे, तो बे पैडावारा साधनू, त्रण पैडावारा साधनू, चार पैडावारा साधनू, तेमा चार पैडा करता जे, बधार पैडावारा साधनू होई, एने अलग अलग तारववाना, छे, आप अपड़े भगी खुद करिये पेलू छे दो पहिये वाले साधन तो दो पहिये वाले साधन साइकल, स्कूटर, मोटर साइकल और टांगा आपने देखे होगे तो इनके कितने पहिये होते हैं दो तो दो पहिये वाले साधन में क्या क्या आएगा साइकल, स्कूटर, मोटर साइकल और टांगा आगे है तीन पहिये वाले साधन तो इसमें तीन पहिये वाले साधन में क्या आएगा रिक्ष्या हमने रिक्ष्या को तो देखाई है उसके कितने पहिये होते हैं तीन अब चार प मोटर, कार्ड, इनमें कितने पहिये होते हैं? चार, अब चार से अधिक पहिये वाले, तो ट्रेन तो आप सबने देखी ही होगी, तो ट्रेन के चार से अधिक पहिये होते हैं, अब हम आगे बढ़ेंगे, तुम किस प्रकार जाते हो? तो पहला है मामा के गर, तो मामा के गर आप कैसे जाते हो तो क्या लिखेंगे रिक्षा, बस या मोटर साइकल से दूसरा है सिनेमा देखने कैसे जाते हो तो उसमें क्या लिखेंगे परिवार के साथ मोटर कार से तीसरा है स्कूल तो आप स्कूल में कैसे जाते हो तो बस या रिक्षा से फिर आएगा बाजार आप बाजार केसे जाते हो तो साइकिल या मोटर साइकेल से वित्यार फिलेल मित्रो अबे आपड़े ती जो प्रश्णा आवेल छी तो अइआ तमे शरस्मजानी एक चित्र जुओ छो शानी चित्र छे तो आ एक टिकितनु चित्र छे आपड़े सुकरानों छे आ चित्रना आधारे नीचे आपेला प्रश्णुना जवाब जे छे ए आपड़ाना छे तो चालो आपड़ो प्रश्ण छे यह किसका चित्र है तो जवाब छे यह टिकित का चित्र है बीजु छे रेलवे के टिकित में किराया कितना लिखा है तो एनु जवाब छे आरेज 1728 रुपे अवे बिजु प्रश्ण छे बस के टिकित में किराया कितना लिखा है तो एनु जवाब छे बस के टिकित में 129 रुपे लिखे है हवे आपनों चोच प्रश्ण छे विद्यात की मित्रो एमा पंटमें जुओ छो के दिए गए टिकित का चित्र देख कर प्रश्ण के उत्तर दीजिए अईया एक सरस्मचाने टिकित आपेले छे आपनने आपने आपने सुकरवान हुँछे ए टिकित ना धारे निचे आपने प्रफ्रणाजे जवाबो छे ए आपने लखवाना छे तो प्हेलू छे यह किसका चित्र है तो यह टिकेट का चित्र है रेलवे के टिकेट में किराया कितना लिखा है जेलवे के टिकेट में 1728 रुपे किराया लिखा है हमारा अगला प्रश्ण है बस के टिकेट में किराया कितना लिखा है तो बस के टिकेट में 129 रुपे किराया लिखा है हमारा अगला प्रश्ण है बस का टिकेट कहा जाने के दिये है तो इसका जवाब है बस का टिकट अहम्दाबाद जाने के लिए है हमारा अगला प्रश्ण है रेल्वे का टिकट कहा जाने के लिए है तो रेल्वे का टिकट सिकंदाबाद से अहम्दाबाद जाने के लिए है तो हमारा अगला प्रश्ण है रेल्वे टिकेट का दिनाग कौन सा है तो रेल्वे टिकेट का दिनाग उन्नेस नो दो हजार दस है अगला अमारा प्रश्ण है बस टिकेट का दिनाग कौन सा है तो बस टिकेट का दिनाग है सत्तर तो चड़ा विद्यात्थी मित्रो अहीं आपनों प्रश्ण छे तुम कीस प्रकार जाते हो विद्यात्थे मित्रो अहीं आपनों कोश्चक पर थी आपनों प्रश्णा उत्तर हता इमेर्विया हवे तुम किस प्रकार जाते हो जिसके बारे में हमने आगे भी पढ़ा था कि मामा के गर कैसे जाते हो तो बस या मोटर साइकल से सीनेमा देखने कैसे जाते हो तो सीनेमा देखने के लिए आप परिवार के साथ मोटर सार में जाते हो स्कूल कैसे जाते हो तो रिक्षा या बस से बाजार कैसे जाते हो तो बाजार आप मोटर साइक्ल या पेदल की जा सकते हो अब फिल से कोश्टप है दो पहिए वाले साधन, तिन पहिए वाले साधन, चार पहिए वाले जो हमने आगे भी किया था अब आके साइकल, मोटर साइकल, स्कूटर, टांगा, रिक्ष्या, बस, मोटर कार, वायू, विमान, स्टीमर, जहाज नीचे दी गई तालीका में वर्गी गुरुद कीजिए तो अब सड़क पर चलने वाले यतायाद के सादन कौन से है तो सड़क पर चलने वाले मोटर साइकल, स्कूटर, टांगा, रिक्ष्या, बस, मोटर कार, वो सब सड़क पर चलने वाले है अब हवा में उगने वाले यातायाद के साधन तो विमान और वायोयान अब पाने में जलने वाले यातायाद के साधन तो स्टीमर और जहाज आगे है निम्नलिकित परिछेट का मात्रु बाषा में अनुवाद कीजिये मुझे बेल गाड़ी में बेतना पसंद है आपड़े एने मात्रु बाषा मा अनुवाद करवानू छे तो मुझे बेल गाड़ी में बेतना पसंद है मने बड़त गाड़ी मा बेशबू गमे छे बीजु छे ओटो रिक्षा के तीन फ़हिये होते हैं तो ओटो रिक्षा ना त्रोन बैडा होई छे कमल हमारा राष्ट्रिय फूल है कमल आपनों राष्ट्रिय फूल छे बच्चे को साइकल चलाव वी गमे छे चलाव वी कई सके हंकार वी कई सके तो आपने वाक्याने बढ़कोने साइकल हंकार वी गमे छे क्यार पशी जो ये पाइलर्ट विमान उड़ाते है पाइलर्ट विमान हंकारे छे के उड़ावे छे हवे आगट फ्रस्ट्न नमबर पांच रिक्ष सान को फुरा कीजिये तो पहलू है छे चरवा है की भेट बक्रियों को खाली जग्याने माल डाला दो उप्षन है बाग और शे तो इसका सही जवाब है बाग दूसरा है चरवाहा जहाज टिककर्ट बेल गाड़ी सड़क फूल और बाग हमें क्या करना है ये इस फाल जग्या में हमें योग के सब्द रखना है तो पहला है पानी में चलने वाला यातायात का साधन है तो जहाज पानी में चलने वाला यातायात का साधन है दूसरा है खाली जग्या सबको प्यारे लगते है तो फूल सबको प्यारे लगते है तीसरा है मोटर कार खाली जग्या पर चलाई जाती है तो सडक पर मोटर कार सडक पर चलाई जाती है अब तीसरा है चलवाहा, जहाज, टिकट, बेल गाड़ी, सड़क, फूल और बाग हमें सही विकल्प चुंकर खाल जग्या भरनी है ट्रेन में सवारी करने के लिए खाली जग्या लेना पड़ता है तो ट्रेन में सवारी करने के लिए टिकट लेना पड़ेगा फिर दूसरी है हमारी खाली जग्या है खाली जग्या की सवारी मुप्त में होती है तो बेल गाड़ी की आप लोग कभी बेल गाड़ी में बेठे हो बेल गाड़ी में कोई पेशा लगता नहीं है वो मुप्त की सवारी होती है अब आगे खाले जग्या भेड बक्रिया चराता था तो चरवाहा भेड बक्रिया चराता हाँ प्रश्ण नमबर 6 चीत्र को पहिचान कर उसके नीचे नाम लिखिये हमने ये पाट का देन किया था तब हमने बक्रिय चे का भी जिक्र किया था यातायात के साधनों का भी जिक्र किया था तो अब हमें क्या करना है चीत्र दिये गए है हमें उने पहचान कर उनका नाम लिखना है तो विद्या थे मित्रों, पहलू जे चित्र छे एचे गुलाब नू, विजु छे बार मासी, कमड अने सुर्यमुकी, पछी नू जे चित्र छे एचे साइकल, वायू यान अने दिक्षा, क्रिजु चित्र छे साइकल, दिक्षा, बस अने मोटरसाइकल, विद्यार्थी मित्रों, त्यार पछी नू चित्र मापड़्टामी जोई सको छो, स्कूटर, स्टिमर अने चहाज, त्यार पछी ट्रेन, वायू यान, विमान, मोटरकार अने आ वायू यान, आ विमान छे, त्यार पछी फूल नी वाद छे, तो आज ए छे ए जेस्मिन नो फूल छे ने, आ गेंटा नो बूल छे, आ सुरज मुखी, चम्पा अने चमेली, कमर, घुलाब अने बारमासी, प्रेन, विमान, मोटरकार, टांगा, बस अने मोटरसाइके, तो विदर्थी मित्रो हवे आपड़ो प्रश्ण नमबर साथ चोईए, निम्न लिखित विधान के सामने सही और घलत का चिन्ह, दीजिये, पेलू से हमें अपनी गलतियों का परिणाम भूगतना पड़ता है, तो इसके सामने हम लखेंगे सही, दूसरा है, खूल खुश्भू देते है, तो सही, तीसरा है, चलवाहा कभी किसी का मज़ाख नहीं उडाता, तो उसमें लिखेंगे गलत, ट्रेन पट्री पर चलती है, सही, सैकील दो पहियों वाला साधन है, सही, स्कूटर चार पहियों वाला साधन नहीं है, विमान सड़क पर चलता है, विमान सड़क पर नहीं चलता, वो कहा चलता है, आकास में उड़ता है, अब क्रश्न नंबर, आट, निनन लिखित गुजाती सब्दों के हिंदी सब्द लिखिये, तो पहलो छे हेलिकॉप्टर, एतले भायू यान, अने कमल, एतले कमल, बिजु छे, कार, और जहाज, तो गाडी माँ सब्दों लखिशू, कार, अने जहाज माँ जहाज, गोडा गाडी मा लखिशू, टांगा, अने बाग मा लखिशू, बाग, रिक्षा, साइकल, तो एमा रिक्षा मा लखिशू, रिक्षा, अने साइकल मा लखिशू, साइकल, दो पहर, एटेके बपोर अने भूल, तो बपोर मा लखिशू, दो पहर, अने भूल मा लखिशू, गलती, गेटू, अने स्टीमर, तो गेटू छे, एने हिंदी मा शुकेवाई, भेड, अने स्टीमर ने स्टीमर अच केवाई, तो विद्याती मित्रो, आजे, प्रश्णों ना जवाब छे, पाठ, एक पाठनों नाम छे, याता, याद, आशा छे, तम्में बजाए, सरस्रीते या पाठने समझेवाई, तो विद्याती मित्रो, अवेदा जा लएए, फरी मलीशू, नवा जप्तों साथे, आपी, पाठने समय खाठने समय टाए, एक रे, या जादी, एक रे, जे पाठने समय खोगए, जे आएए, ओब